हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Chinese garlic चटनी की रेसिपी। लहसुन की ऐसी चटपटी और तीखी चटनी जिसे कि आप किसी भी दाल, चावल, सब्ज़ी, परांठा, कचौरी या किसी भी चाइनीज़ स्नैक्स के साथ ले सकते हो। चटनी के लिए एक बाउल लहसुन ले लें और एक बाउल लाल मिर्चें ले लें। मिर्चों को एक दो बार धोने के बाद दो घंटे के लिए गुनगुने पानी में भीगने के लिए रख दें। मैंने जो ये मिर्चें ली हैं वो ज़्यादा तीखी नहीं हैं। अगर आपके पास ज़्यादा तीखी मिर्चें हैं तो आप उनके बीज निकाल दें, फिर आप इनको भीगने के लिए डाल दें। मैंने मिर्चों को सारी रात भीगने के लिए रख दिया था। मिर्चें फूल कर काफ़ी सॉफ्ट हो गई हैं। मिर्चों को मैंने स्ट्रेन कर लिया है। अब हमने मिक्सी के जार में इनको पीस कर थोड़ा दरदरा सा पीस लेना है। इसमें एक बड़ा चम्मच सफ़ेद सिरका डाल दें। मिर्चों को पीसने में भी आसानी होगी और दूसरा ये प्रिजर्वेटिव का काम भी करेगा और चटनी में बहुत अच्छी खटास भी लाएगा। मिर्चों को पीसने से पहले आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है कि मिर्चें आपकी बहुत अच्छे से भीग जानी चाहिए, तभी मिर्चें बहुत अच्छे से पीसी जाती हैं। मिर्चों को दरदरा सा पीसने के बाद हमने इसमें लहसुन भी डाल देना है और नमक भी डाल देना है और इनका फाइन पेस्ट बना लेना है। मिर्चों को पीसने के बाद आप पैन में तीन बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल के डाल दें। ऑयल जब गर्म हो जाए तब इसमें लहसुन और मिर्च का पेस्ट डाल दें। लहसुन और मिर्चों का कच्चापन दूर करने के लिए हमने इस ऑयल में इस पेस्ट को तीन से चार मिनट तक अच्छे से रोस्ट करना है। इस Chinese garlic चटनी को ही शेज़वान चटनी कहा जाता है। शेज़वान चटनी में जो कश्मीरी लाल मिर्च साबुत मिर्चें होती हैं उनका यूज़ किया जाता है। अगर आपके पास कश्मीरी साबुत लाल मिर्चें हैं तो आधी आप उन मिर्चों को भी यूज़ कर सकते हो और आधी आप इन मिर्चों को भी यूज़ कर सकते हो। फ्लेवर उन मिर्चों से भी वैसा ही आता है जैसा इन मिर्चों से आता है, उसमें बस कलर चेंज हो जाता है, कलर बिल्कुल रेड सा आ जाता है। इस पेस्ट को मैंने बिल्कुल लो आंच पे चार मिनट तक रोस्ट कर लिया है। एक छोटा चम्मच भरकर इसमें काली मिर्च पाउडर डाल दें। मुझे इस चटनी में खट्टापन थोड़ा कम लगा, इसलिए मैंने दो छोटे चम्मच सिरका इसमें और ऐड कर दिया है। अब आधा बाउल के करीब हमने इसमें पानी डाल देना है। मैंने पानी उसी में डाला है जिस जार में मैंने मिर्चों को पीसा था। अब हमने इस चटनी को तब तक पकाना है जब तक इसका पानी बिल्कुल सूख ना जाए और तेल इससे बिल्कुल सेपरेट ना हो जाए। खट्टेपन के लिए अगर आपके पास सिरका नहीं है तो आप चाहे इसमें इमली का पानी यूज़ कर लें या फिर नींबू का रस यूज़ कर लें। लो फ्लेम पर चटनी की कंसिस्टेंसी तीन मिनट के बाद कुछ ऐसी हो गई है। चटनी में बाइंडिंग सी आना शुरू हो गई है। अब हमने इस चटनी को ढक्कन लगाकर दो तीन मिनट तक बिल्कुल लो आंच पे अभी पकने देना है। ये चटनी हमारे लिए इतनी यूज़फुल होती है जो डेली मील्स हमारे दाल चावल सब्जी चपाती है उसके स्वाद को चार गुना कर देती है। दो मिनट और पकाने के बाद चटनी का बहुत अच्छा कलर आ गया है और ऑयल भी सेपरेट हो चुका है और बहुत अच्छी बाइंडिंग चटनी में आ गई है। ऐसी ही चटनी हमें चाहिए। अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर दें।
इस चटनी को बाज़ार वाली शेज़वान चटनी बनाने के लिए हमने चार छोटे चम्मच टोमेटो सॉस के ले लेने हैं। टोमेटो सॉस डालने से चटनी में बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है और कलर भी बहुत अच्छा हो जाता है। ये चटनी खाने में इतनी टेस्टी होती है कि जब आप इसे एक दो बार खाएँगे तो आपको इसकी आदत सी हो जाएगी। आपको इसके बिना खाना बड़ा फीका सा लगेगा। हमारी दाल चावल चपाती परांठे वाली लहसुन की चटनी, चाइनीज़ रेसिपीज़ वाली Chinese garlic chutney और पिज़्ज़ा, पैटीज़, बर्गर्स और कटलेट्स वाली शेज़वान चटनी बनकर तैयार है। आप इस चटनी को एक महीने तक फ्रिज में रखकर यूज़ कर सकते हो। एक महीने तक आप इसे बिल्कुल बेफिक्र होके यूज़ करें, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। अब फटाफट से एक लाइक कमेंट ज़रूर कर दें और चैनल में अगर नए हों तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें। और प्लीज़ मेरी इस रेसिपी को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। मैं इस तरह की आसानी से बनने वाली रेसिपीज़ और आप सब के लिए बहुत ही यूज़फुल रेसिपीज़ लेकर आती रहूँगी। Thanks for watching. Have a nice day.